इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है? आपको बताना है द्विबीजपत्री पौधा, बांस, केला, गन्ना, सरसों। जल्दी से आप सभी विकल्प चूज करिए। विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है डी, सरसों। नेक्स्ट है, पौधों में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? जाइलम, फ्लोएम, कैम्बियम, पैलिसेड। विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है ए, जाइलम। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, कौन सा प्रथम साहित्य स्रोत है? साहित्य स्रोत से क्वेश्चन पूछा गया है। ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है ए, ऋग्वेद। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वायुमंडल में 99% भाग पर किन दो गैसों का विस्तार है? विकल्प आप सभी के सामने, ओजोन और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और ओजोन, आर्गन एवं ओजोन। तो विकल्प आपके यहाँ पे सही हो जाता है बी, ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन। ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है? Twenty point nine five percent और नाइट्रोजन का seventy eight point zero eight percent. आपको मैंने वन लाइनर में ये क्वेश्चन करवाया है। ये दोनों गैसें मिलकर के वायुमंडल में पूरा कितना बनाती है? निन्यानवे परसेंट भाग बनाती हैं। पर्यावरण अध्ययन में शैक्षणिक भ्रमण का मूल उद्देश्य क्या है? बच्चों की ऊर्जा को विकसित करना, छात्रों के लिए प्रत्यक्ष अनुभव, समाजीकरण को बढ़ावा देना, टीम भावना को बढ़ाना, प्रत्यक्ष अनुभव। प्रत्यक्ष अनुभव के द्वारा बच्चों को सिखाना ज़्यादा आसान होता है, तो इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन आपका सही हो जाता है बी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, कार्यकीय रूप से शुष्क मिट्टी की क्या विशेषता है? इसको कैसे पहचानेंगे? शुष्क मिट्टी, शुष्क मृदा, एरिड सॉइल, कैसे पहचानेंगे? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। वेरी गुड, यहाँ पे हमारा ऑप्शन सही हो जाता है सी, मिट्टी में लवण सांद्रता अधिक होगी। शुष्क मृदा शुष्क और अर्ध शुष्क जलवायु वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार की मिट्टी में घुलनशील लवण और फास्फोरस की मात्रा अधिक होती है। लवण के साथ साथ आप ये भी जानिए फास्फोरस की मात्रा अधिक होती है। शुष्क मिट्टी में नाइट्रोजन और कार्बनिक तत्व की मात्रा कम होती है। यह सबसे कम उपजाऊ मिट्टी होती है। ध्यान दीजिए कि इतने सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगले एग्जाम में मान लीजिए ये क्वेश्चन ना पूछ करके साइड वाला पॉइंट पूछ लिया जाए। नेक्स्ट है, सतत और व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? सतत एवं व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है?
विकल्प आप सभी के सामने है, तो ऑप्शन यहाँ पे आपका कौन सा सही हो जाएगा? शिक्षार्थियों ने कितना सीखा यह जानने के लिए, शिक्षार्थियों की प्रगति निरंतर न बनाए रखने के लिए, बिल्कुल नहीं होगा। निरंतर मूल्यांकन होते रहने से शिक्षार्थियों में परीक्षा का अनावश्यक भय नहीं होता है, तो विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है सी, निरंतर मूल्यांकन करने से विद्यार्थियों में परीक्षा का अनावश्यक भय नहीं होता है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? कैसे बदलते हैं? वेरी गुड, यहाँ पे हमारा ऑप्शन सही हो जाता है। चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं, तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, चुनकर चरना। देखिए, घास चरने वाले पशु सभी वनस्पतियों को नहीं चरते, वे कुछ ही वनस्पतियां अधिक चरते जिससे वे वनस्पतियां धीरे-धीरे समाप्त हो जाती और उनके स्थान पर अन्य वनस्पतियां उग जाती हैं। ठीक है, चरने वाले पशु वनस्पति को चुनकर ही चरते हैं जिससे वनस्पतियों में परिवर्तन होता रहता है। बात समझ में आई? इस प्रश्न का उत्तर, इसका क्या मतलब है? अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन स्वस्थ अस्थियों के लिए आवश्यक है? देख लीजिएगा ध्यान से, ऑप्शन आपको पढ़ना है। यहाँ पे कैल्शियम जरूरी है, कैल्शियम के साथ साथ आपको कौन सा विटामिन जरूरी है अस्थियों के लिए? ध्यान दीजिएगा, विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है डी, कैल्शियम तो है, साथ साथ में आपको विटामिन डी भी चाहिए। क्लियर हो गया? कैल्शियम और विटामिन डी स्वस्थ हड्डियों के लिए आवश्यक होता है। इसकी कमी से बच्चों में कौन सा रोग होता है? रिकेट्स। और वयस्कों में कौन सा? एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। रिकेट्स हो गया बच्चों में और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया। देखिए यहाँ पे लिख देते हैं ऑस्टियो, ये हो गया मलेशिया, ये बीमारी होती है। विटामिन डी का रासायनिक नाम पूछा जाता है, ये क्या है विटामिन डी का रासायनिक नाम? कैल्सीफेरॉल। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम है। भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम Mount K two, Mount Everest, Mount Kanchenjunga, Mount Dhaulagiri. तो विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है माउंट केटू। भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट गॉडविन ऑस्टिन या जिसे कहते हैं केटू, काराकोरम श्रेणी पर स्थित है। आप सभी जान रहे हैं। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई कितनी है? 8611 मीटर।
ठीक है, और एक चीज, केटू कहाँ पर स्थित है? पाक अधिग्रहित जो भारतीय भूभाग है वहां पर स्थित है, जो पाक ने अधिग्रहण कर लिया है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल की सबसे निचली परत का नाम क्या है? वायुमंडल की सबसे निचली परत का नाम आपको बताना है। समताप मंडल, ओजोन मंडल, आयन मंडल, क्षोभ मंडल। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है, वेरी गुड, डी क्षोभ मंडल। क्लियर है? वायुमंडल की जो परत है, सबसे पहले देखिए क्षोभ मंडल, फिर उसके बाद ये जीरो से लेकर के बारह किलोमीटर तक होती है। क्षोभ मंडल के बाद आता है समताप मंडल, समताप मंडल बारह से लेकर पचास किलोमीटर तक, फिर उसके बाद आता है मध्य मंडल पचास से लेकर के अस्सी किलोमीटर तक, पचास से अस्सी किलोमीटर तक, फिर उसके बाद आता है आयन मंडल अस्सी से लेकर के कितना छह सौ चालीस किलोमीटर, फिर उसके बाद बहिर्मंडल छह सौ चालीस के ऊपर। बात समझ में आ रही है? अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी का नाम क्या है? विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी, विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है स्कर्वी। ठीक है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? Ascorbic acid. क्या नाम है? Ascorbic acid. Vitamin C का अच्छा स्रोत कौन कौन सा? आंवला है, नारंगी, नींबू, संतरा, अंगूर, टमाटर, ये सब। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर, भारत की प्रथम महिला आईपीएस अफसर कौन कौन है? प्रतिभा पाटिल, पद्मजा नायडू, किरण बेदी, हंस हंसा मेहता। विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है सी, किरण बेदी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, असम का प्रसिद्ध एक सींग वाले गैंडे वाला वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? मानस, काजीरंगा, गिर जंगल, कान्हा, किसली। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, काजीरंगा। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम राज्य में कहाँ पर? ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे, ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे स्थित है। 1950 में इसे वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया गया था और 1974 में, 1974 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा मिला। यह अभ्यारण्य मेनली एक सींग वाले गैंडे और हाथियों का प्रमुख रूप से निवास स्थल है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा साथ साथ में आपको बताते चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय चट्टान का उदाहरण है? आपको आग्नेय चट्टान का उदाहरण बताना है। ये NCERT के ज्योग्राफी में सारे मैक्सिमम क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं। बेसाल्ट, चूना पत्थर, स्लेट, ग्रेफाइट, आग्नेय चट्टान का उदाहरण आपको बताना है। विकल्प आपका यहाँ पे ए सही हो जाता है, बेसाल्ट।
ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, पृथ्वी के वातावरण की किस सतह में ओजोन परत पाई जाती है? कई बार ये क्वेश्चन करवाया जा चुका है। ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है, वेरी गुड, ऑप्शन सही हो जाता है बी, स्ट्रेटोस्फीयर। ओजोन परत समताप मंडल, कहाँ पर? समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर जिसे इंग्लिश में बोलते हैं। समताप मंडल 12 से लेकर के 50 किलोमीटर की ऊंचाई। दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन किस दिन होता है? 21 मार्च, 21 जून, 23 सितंबर, 22 दिसंबर। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, 22 दिसंबर को। ठीक है, सबसे बड़ा दिन दक्षिणी गोलार्ध में 22 दिसंबर को, और सबसे छोटा दिन कब होगा? आप लोगों को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। चलिए हम आपको विकल्प दे देते हैं, 20 जून, 21 जून, 22 जून, 23 जून। चारों में से आपको कमेंट करके रिप्लाई फटाफट से तुरंत बताना है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक का नाम है। सत्यार्थ प्रकाश के लेखक का नाम क्या है? स्वामी दयानंद सरस्वती, विवेकानंद, राजा राम मोहन राय, मदन मोहन मालवीय। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है स्वामी दयानंद सरस्वती। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, दयानंद सरस्वती ने एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो ये दयानंद सरस्वती ने ही दिया था। उन्होंने वेदों को भारत का आधार स्तंभ बताया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान, तमिलनाडु, असम, उत्तर प्रदेश। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, असम का। यह नृत्य बिहू त्योहार के अवसर पर फसल कटाई के समय और नए मौसम के आगमन पर किया जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन हम करवा चुके हैं। खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को कहा जाता है, विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है खाद्य जाल। ठीक है, खाद्य जाल में उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, उत्पादक में पौधे, उपभोक्ता में जंतु, अपघटक में कवक और जीवाणु, इन सभी के मध्य गहरा संबंध होता है और ये उसको, ये उसको, ये इसके, मतलब इस तरीके से पूरा वो खाद्य जाल उलझा हुआ। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है? एक दिशीय होता है, एक ही दिशा में चलता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आते हैं, वायरस संक्रमण से होने वाला रोग है। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, जुकाम। जुकाम कॉमन कोल्ड की बीमारी किसकी वजह से होती है? वायरस की वजह से। राइनो वायरस राइनो वायरस के कारण होती है। ये वायरस नाक की म्यूकस मेम्ब्रेन को क्षतिग्रस्त करते हैं। कैसे फैलते हैं? बीमारी छींक, वायु, इन सभी के माध्यम से फैलती है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है डी, वृष्टि। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। विश्व परिवेश दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? 21 मार्च को, 23 मार्च को, 5 जून को, 5 अक्टूबर को। विकल्प यहाँ पे हमारा कौन सा सही होगा? ध्यान दीजिए, विश्व परिवेश पूछा जा रहा है, पर्यावरण नहीं। विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है डी, 5 अक्टूबर को। 5 अक्टूबर को या अक्टूबर के प्रथम सोमवार को मनाया जाता है। ध्यान दीजिएगा, अगर अक्टूबर का प्रथम सोमवार आ गया विकल्प में तो भी आप टिक करेंगे सही। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। बहुत ही बढ़िया मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसे दक्षिण गंगोत्री के नाम से जाना जाता है? दक्षिण गंगोत्री के नाम से किसे जाना जाता है? कावेरी नदी का उद्गम स्थल? बिल्कुल नहीं। वह स्थान जहां से पेरियार उत्तर की तरफ बढ़ बहती है? बिल्कुल नहीं। ऑप्शन आपके यहाँ पे सही हो जाता है सी, भारत का प्रथम अंटार्कटिक शोध केंद्र। दक्षिण गंगोत्री अंटार्कटिक में भारत का पहला अनुसंधान केंद्र है। इसकी स्थापना वर्ष कब है? 1983 से 84। और भारत ने जो दूसरा अनुसंधान केंद्र स्थापित किया वो उसका नाम क्या है? उसका नाम है, ध्यान दीजिएगा, मैत्री। ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। स्थापना वर्ष इसका 1988 से 89। अंटार्कटिक में भारत का तृतीय अनुसंधान केंद्र क्या है? उसका नाम भारती। दक्षिण गंगोत्री, मैत्री, भारती। भारती की स्थापना कब हुई? 2012 में। 2012 में भारती की स्थापना हुई। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, साथ साथ में जितने साइड के हम पॉइंट बता रहे हैं क्वेश्चन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछा गया है। एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है? एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है आपको बताना है। सतत विकास, परमाणु निशस्त्रीकरण, पेटेंट संरक्षण, कृषि संबंधी परिधान। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सतत विकास से संबंधित है एजेंडा 21। वन लाइनर क्वेश्चन में भी हमने करवाया आपको डिटेल में। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे है, एजेंडा 21 में कितने समझौते हैं? एजेंडा 21 में कितने समझौते हैं? 4, 5, 6 या 7। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है 4।
एजेंडा 21 सतत विकास के संबंध में संयुक्त राष्ट्र की एक गैर बाध्यकारी स्वेच्छा से लागू की जाने वाली एक कार्य योजना है। एजेंडा 21 क्या है? सतत विकास के संदर्भ में, सतत विकास से संबंधित संयुक्त राष्ट्र की एक गैर बाध्यकारी, कोई बाध्य नहीं, स्वेच्छा से लागू की जाने वाली एक कार्य योजना है। 300 पेज का ये पूरा दस्तावेज है, 300 पेज का ये पूरा दस्तावेज है जिसे 40 अध्यायों में और चार वर्गों में बांटा गया है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वर्ष भारत सरकार द्वारा केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन किया गया? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए 1975 में, 1982, 1985, 1995 विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होता है? ऑप्शन सही हो जाता है सी 1985 में। केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन उस समय के जो प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी की अध्यक्षता में कब किया गया था? कब किया गया था? फरवरी 1985 को किया गया था, 1985 में किया गया था। अच्छा, एक चीज और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया, सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में, ध्यान दीजिएगा, सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में 1995 में इसका नाम बदल करके राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण कर दिया गया था। इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? क्वेश्चन पूछा गया, इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। ध्यान दीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, water prevention and control of pollution cess act लागू किया गया। बहुत ही बढ़िया सा क्वेश्चन है। 1973, 1975, 1977, 1979 विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी 1977, 1977। Water prevention and control of pollution cess act 1977 से लागू किया गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जल को जीवाणु मुक्त करने में प्रयुक्त होता है? ओजोन, क्लोरीन डाइऑक्साइड, क्लोरेमीन, उपर्युक्त सभी। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है D. Most important question mark कर लीजिएगा। ठीक, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, चलिए यहाँ पे chlorine dioxide C L O two, ozone O three आप जान रहे हैं, क्लोरामीन इसका formula N H two C L. अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से कौन जैविक संसाधन नहीं है? कौन सा जैविक संसाधन नहीं है? ये आसान सा क्वेश्चन है। शुद्ध जल, कोयला, पेट्रोलियम, मछली। विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? जैविक संसाधन। ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाता है शुद्ध जल। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और उम्मीद है कि आप लोग ये गलत नहीं किए होंगे, लेकिन मुझे लग रहा है कि 90% स्टूडेंट इसे गलत कर चुके हैं।
जैविक संसाधन, देखिए जैविक संसाधन जीवमंडल यानी कि किसी जीव या जैविक पदार्थ से प्राप्त किए जाते हैं। जैसे, अब ध्यान से सुनिएगा, जैसे वन और पशु या उनसे प्राप्त हो सकने वाले पदार्थ, क्लियर है। और जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला और पेट्रोलियम, ये सभी भी इसी वर्ग में शामिल किए जाते हैं क्योंकि ये विघटित जैविक पदार्थों से ही बनते हैं। शुद्ध जल जैविक संसाधन नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे यहाँ पे देखने को मिल रहा है। जल्दी से बताइए, हम क्वेश्चन करवा चुके हैं। सुंदरलाल बहुगुणा, राजेंद्र सिंह, वी वेंकटेश्वरलू, सलीम अली। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी राजेंद्र सिंह। राजेंद्र सिंह को भारत के जल पुरुष के रूप में जाना जाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते चलते हैं। सरसों के बीज के अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः निम्नलिखित में से किसे प्रयोग में लाया जाता है? अपमिश्रक यानी कि जब मिलावट की जाती है, सरसों के बीज में ऐसा क्या मिला दिया जाता है जिससे पता नहीं चलता है? आर्जीमोन के बीज, पपीता के बीज, जीरा के बीज, धनिया के बीज। पपीता के बीज काली मिर्च में मिलाया जाता है। तो विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है आर्जीमोन के बीज। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक पोस्ता की प्रजाति आर्जीमोन मैक्सिकाना मैक्सिको में पाई जाती है। ये एक पोस्ते की प्रजाति है। सरसों के तेल में जब इसकी मिलावट कर दी जाती है तो उससे एक बीमारी होती है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो उस बीमारी का नाम है ड्रॉप्सी। उस बीमारी का नाम क्या है? ड्रॉप्सी नामक बीमारी, महामारी होती है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा प्रदूषण कारक जैविक रूप से अपघटित होता है? जैवीय रूप से यानी कि सूक्ष्म जीवों के द्वारा उसका अपघटन पॉसिबल है। कौन सा ऐसा प्रदूषण उत्पन्न करने वाला है? एस्बेस्टस, डीडीटी, प्लास्टिक, मल। तो एस्बेस्टस, डीडीटी और प्लास्टिक ऐसे प्रदूषण के कारक हैं जो जीवों के द्वारा अपघटित नहीं हो सकते, जबकि ये मल है, इसे सूक्ष्मजीव अपघटित करके मिट्टी में मिला सकते हैं और मिट्टी को उपजाऊ बना सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हवा में तैरते हुए श्वसनीय सूक्ष्म कणों का आकार होता है कितना होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सात माइक्रोन से अधिक, छह माइक्रोन से अधिक, पांच माइक्रोन से या पांच माइक्रोन से अधिक या कम। विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है डी, पांच माइक्रोन से कम। श्वसनीय सूक्ष्म कण वे कण होते हैं जो कम से कम इतने छोटे हों कि श्वसन के दौरान वो फेफड़े में प्रवेश कर सके और बीमारी उत्पन्न कर सके।
पाँच माइक्रॉन से छोटे लगभग दो दशमलव पाँच माइक्रॉन आकार वाले हवा में तैरते सूक्ष्म कण नासिका झिल्ली जो नजल मेम्ब्रेन होती है उसके द्वारा वो अंदर चले जाते हैं और फिर फेफड़े में पहुंच जाते हैं और रोग उत्पन्न करते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अच्छा ये पाँच माइक्रॉन से जब बड़े होते हैं ना तो वो नासिका झिल्ली इनको रोक लेती है, लेकिन उससे छोटे को नहीं रोक पाती है। इसीलिए आप ऑप्शन हमेशा पाँच माइक्रॉन से कम वाला ही चूज करेंगे। यहाँ पे देखिए ध्यान से, ध्यान से क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे एक लाइन और है, अनाजों और तिलहनों के अनुपयुक्त रख रखाव, अच्छे तरीके से ना रखने की वजह से और भंडारण के परिणाम स्वरूप आविषों का उत्पादन होता है, जिन्हें एफ्लाटॉक्सिन के नाम से जाना जाता है, जो सामान्यतः भोजन बनाने की आम विधि द्वारा नष्ट नहीं होते। एफ्लाटॉक्सिन किसके द्वारा उत्पादित होता है? जैसे अनाज और तिलहन का अगर हम अच्छे तरीके से रख रखाव नहीं करते तो एक एफ्लाटॉक्सिन नामक विष बनता है, वो किसकी वजह से तैयार होता है? और जनरली ये जो एफ्लाटॉक्सिन होता है वो भोजन पकाने के बाद भी नहीं गायब होता, तो ये किसकी वजह से होता है? विकल्प आपका यहाँ पे सही हो जाता है सी, फफूंदी की वजह से। मेनली एफ्लाटॉक्सिन किससे होता है? फफूंदी से। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन, अच्छा फफूंदी का नाम अगर पूछा जाए तो एफ्लाटॉक्सिन मेनली एस्परजिलस फ्लेवस, आपको नाम लिख देते हैं एस्परजिलस फ्लेवस, इसकी वजह से होता है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं।
दूध को दही में बदलने के लिए किस बैक्टीरिया का प्रयोग किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका ऑप्शन यहाँ पे आपका सही हो जाता है सी, लैक्टोबैसिलस। ऑप्शन सही हो जाता है सी। ध्यान दीजिएगा, दूध में स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस, स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस एवं लैक्टोबैसिलस लैक्टिस नामक जीवाणु पाए जाते हैं। दोनों नाम आपको याद रखना है। ये क्या काम करते हैं? दूध में पाई जाने वाली शर्करा, कौन सी शर्करा? लैक्टोज शर्करा। कौन सी? लैक्टोज शर्करा को किस में बदल देते हैं ये? लैक्टिक एसिड में। जब एसिड में बदल देते हैं तो दूध कैसा हो जाता है? खट्टा हो जाता है। ये लैक्टिक अम्ल जीवाणु दूध में पाए जाने वाले केसीन नामक प्रोटीन की छोटी-छोटी बूंदों को एकत्रित करके दही जमाने में सहायता करते हैं। क्लियर हो गया? दूध में प्रोटीन, केसीन, शर्करा, लैक्टोज। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और एग्जाम में आने के इनके चांसेस हैं। जितने पॉइंट हमने बताए एक्स्ट्रा, सभी आपको अपने माइंड में रखना है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे,
रोग है, कौन सा रोग है जो मनुष्यों में एक संक्रमित जानवर के काटने से फैलता है? हीमोफीलिया, कैंसर, रेबीज, गलसुआ। ऑप्शन यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? सी, रेबीज। रेबीज जानवरों का एक वायरल रोग है जो मनुष्यों में संक्रमित जानवर के काटने से होता है। ये मेनली कुत्तों के, चमगादड़, लोमड़ी आदि जानवरों के काटने से फैलता है। केवल कुत्तों से ही नहीं, ध्यान दीजिएगा। रेबीज का वायरस किसे अफेक्ट करता है? ये तंत्रिका तंत्र यानी कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम को ये प्रभावित करता है, जिससे पीड़ित व्यक्ति सामान्य नहीं रह पाता। रेबीज रोग को हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हाइड्रो, हाइड्रोफोबिया, क्योंकि इसमें मरीज को किससे डर लगता है? पानी से डर लगता है, इसलिए इसे हाइड्रोफोबिया कहते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला है, जैव आवर्धन या जैव संचय का कारण क्या है? इसे इंग्लिश में कहेंगे बायो मैग्निफिकेशन। क्या कहेंगे? Bio magnification. जैव आवर्धन, ओजोन, ऑर्गेनोक्लोरीन, लाइकेन, प्रोटीन। विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, ऑर्गेनोक्लोरीन। अब ये बायोमैग्निफिकेशन क्या है, जैव आवर्धन क्या है? जो कीटनाशक पदार्थ होते हैं, खरपतवार नाशी होते हैं या अनेक क्लोरीन युक्त पदार्थ, ऐसे पदार्थ जिनका जीवधारियों के द्वारा बहुत कम विघटन होता है, ये सूक्ष्म जीवों के द्वारा नहीं तोड़े जा सकते, मिट्टी में नहीं मिलाए जाते। तो ये क्या कर, ये फिर इनका जब विघटन नहीं होगा तो क्या होता है, ये पदार्थ खाद्य श्रृंखला में पौधे और जंतुओं के शरीर में पहुँचते जाते हैं और वहीं पर वो संचित हो जाते हैं। एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे में ऐसे ही पहुँचते पहुँचते संचित होते रहते हैं और इनकी सांद्रता, कॉन्सेंट्रेशन प्रत्येक ट्रॉफिक स्तर पर, प्रत्येक ट्रॉफिक लेवल पर क्या होता है, बढ़ता ही जाता है। और जब उच्च उपभोक्ता में पहुंचता है तो इसका जो लेवल होता है, इसका जो कॉन्सेंट्रेशन होता है, इसकी सांद्रता बहुत अधिक हो जाती, अधिकतम हो जाती। इस क्रिया को कहते हैं जैव आवर्धन या बायोमैग्निफिकेशन या जैव संचय। इसमें एग्जाम्पल है ऑर्गेनोक्लोरीन और एक एग्जाम्पल डीडीटी खूब पूछा जाता है, डीडीटी, बीएचसी, ये सभी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी का, निम्नलिखित में से वह कौन सा विचार है कि नई प्रजातियों का विकास उनके परिभाषित लक्षणों में अचानक एवं अप्रत्याशित परिवर्तन के कारण हुआ है? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है बी, उत्परिवर्तन। कौन सा ऑप्शन सही होगा? बी, उत्परिवर्तन, म्यूटेशन। इस सिद्धांत के अनुसार नई प्रजातियों का विकास उनके लक्षणों में सडनली, अकस्मात, अप्रत्याशित परिवर्तन के कारण होता है। उत्परिवर्तन सिद्धांत या उत्परिवर्तनवाद किसने दिया? ह्यूगो डिव्रीज। किसने दिया? ह्यूगो डिव्रीज। ठीक है, अब जो परिवर्तन जीन्स में होते हैं वही दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर हो जाते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, आनुवांशिकता के नियम को किसने प्रस्तावित किया? आनुवांशिकता के नियम को किसने प्रस्तावित किया? विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? विकल्प यहाँ पे आपका सही हो जाता है C, Gregor Mendel. Gregor John Mendel ने। ग्रेगर जॉन मेंडल ने वंशागति के सिद्धांत का सिद्धांत बनाकर आधुनिक आनुवांशिकी की नींव डाली और इन्हें ही आनुवांशिकी का पिता कहा जा, कहा जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आमतौर पर वर्णांधता या कलर ब्लाइंडनेस क्या है? विकल्प यहाँ पे आपका कौन सा सही होगा? चारों विकल्प में से आप लोग ऑप्शन चूज करिए जल्दी से। फ्रेंड्स, आप सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, एक लाइक और एक शेयर अपने फेसबुक पेज पर, व्हाट्सएप ग्रुप पे आप लोग ऑनेस्टली दिखाइए। अगर हम आपके लिए इतनी मेहनत कर सकते हैं तो आप लोग एक लाइक और शेयर जरूर किया करिए। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाता है, एक आनुवांशिक प्रकृति है। इसे यक्स संलग्न रोग भी कहते हैं। वर्णांध व्यक्ति लाल व हरे रंग का भेद नहीं कर पाता। कौन कौन से रंग? लाल और हरे रंग का वो भेद नहीं कर पाता है, दोनों रंग। इसलिए इस रोग को लाल हरा अंधापन भी कहते हैं। इस रोग में स्त्री वाहक की भूमिका में रहती, करियर की भूमिका में कौन सी, क्या, कौन रहता है? स्त्री रहती है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट है, विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? Charles Darwin, Charles Dickens, Albert Einstein, Isaac Newton. Option यहाँ पे आपका सही हो जाता है ये चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन द्वारा जैव विकास का सिद्धांत प्रतिपादित किया गया, जो डार्विनवाद के नाम से प्रसिद्ध है। इस सिद्धांत की जो डिटेल में व्याख्या है इनकी पुस्तक में मिलती है। इनकी पुस्तक प्राकृतिक चुनाव द्वारा जातियों की उत्पत्ति, origin of species, origin of, origin of species, C E I E S. ठीक है, अगले।